असलाम वालेकुम स्टुडेंट्स हम एक्सराइज 2.2 एफसी पार 2 मैथेमेटिक्स करने लगे हैं इसमें हम डेरिवेटिव बाइ डेफिनिशन फाइंड आउट करेंगे तो फर्स्ट फाल लेट वाइज एक्वाल टू थीरी टीव प्लस टू पावर माइनस टू फर्स्ट टेप में हम यह क्वेश्चन हो गया फाइज प्लस डेल्टा टी करेंगे हम डेल्टा टी क्यों किया क्योंकि इन टर्म आफ टी हमारे पास क्वेश्चन माजूद है यहले थीरी टी प्लस डेल्टा टी प्लस टू थीरी टी प्लस थीरी डेल्टा टी प्लस टू थीरी टी प्लस टू प्लस थीरी डेल्टा टी पावर माइनस टू इसको ब्रेकट्स में क्लोज कर लेते हैं वाई प्लस डेल्टा वाई डेल्टा वाई को इधर ही रहने दो इस वाई को इधर सब्ट्रेक्ट कर दो 3T प्लस 2 प्लस 3 डेल्टा टी माइनस 2 माइनस वाई यहां से कमन ले लेते हैं 3T प्लस 2 1 प्लस 3 डेल्टा टी 3T प्लस 2 माइनस 3T प्लस 2 माइनस 2 इधर से हमने कमन लिया यह 3T प्लस 2 इधर डिवाइड हो गया क्योंकि इधर मौजूद नहीं था यह प्लस 2 इसके साथ वैसे ही आगे अगे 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 इधिज और यह रिमेनिंग रह गया हमारे पास अब यह वाली जो 3T प्लस 2 पावर माइनस 2 और 3T प्लस 2 पावर माइनस 2 यह कमन ले लें हम 3T प्लस 2 पावर माइनस 2 1 प्लस 3 डेल्टा टी ओवर 3T प्लस 2 2 और 5 यह प्लस 2 यहा ऱई रिमेनस 2 टी प्लस 2-2 यह थ। by binomial formula 1 plus nx that is nx 1 plus n over 3t plus 2 x 1 plus nx plus n into n minus 1 it means 3 over 2 factorial into x square 3 delta t over 3t plus 2 and its square plus up to so on and last में minus 1 ये plus 1 और ये minus 1 cancel हो जाएंगे 3t plus 2 minus 2 into 3 delta t over 3t plus 2 6 by 2 factorial 3 delta t over 3t plus 2 3 delta t over 3t plus 2 कॉमा ले लेते हैं 3 delta t over 3t plus 2 minus 2 plus 3 3 delta t over 3t plus 2 प्लस अप्रस्वान यह कैंसल हो जाएगा 3T प्लस 2 पावर माइनस 2 और पावर माइनस 2 यह उपर जाकर माइन प्लस 1 होगा 3T प्लस 2 पावर माइनस 1 इंटो 3 डेल्टा T माइनस 2 प्लस अप्टो सो ओन डेल्टा T को डिवाइड कर दें डेल्टा वाइपर डेल्टा Y by डेल्टा T 3T प्लस 2 माइनस 1 1-2 प्लस 3 इंट डेल्टा T और 3T प्लस 2 अःस्कर बसयकर अप्लस अजकर अजकर 2016 limit delta t approaches to 0 delta y over delta t 3 into 3 t plus 2 power minus 1 into minus 2 plus 0 by putting lambda t approaches 0 this term will be equal to 0 so 3 into 3 t plus 2 power minus 1 into minus 2 minus 6 by 3 t plus 2 and its power a given function first step we add delta y in our given function next we subtract function y on right hand side in third step we divide delta y by delta t and in fourth step we have limit delta t approaches to zero so this is our required derivative of given question